सुशांत सिंह राजपूत वाला मामला जो पिछले करीब दो ढाई साल से लगातार चलता आ रहा है, इस पूरे मामले की अगर हम बात करें तो अभी हाल ही में रूप कुमार शौर्य के निकलने के बाद उम्मीद जगी थी कि इस मामले में कुछ बड़ी बातें निकल के आने वाली है सामने। पर अब ऐसा दावा हो रहा है कि सुशांत के जाने के बाद जो खबर न्यूज़ मीडिया में दो ढाई बजे के आसपास देखने को मिली थी हम सबको, वही खबर कैसे एक आर्टिकल के थ्रू पता लगता है कि सुबह दस बज के करीब तीन मिनट में ही प्रिंट कर दी गई थी। और इस आर्टिकल में साफ लिखा हुआ है कि उस टाइम ये खबर जिन्होंने लीक की थी वो थे उस समय के मुंबई के एडिशनल सीपी, जिनका नाम मनोज शर्मा जी है। चलिए बात करते हैं डिटेल में। आपको बता दिया जाए, सुशांत सिंह राजपूत के जाने के बाद खबर निकल के आई उनके घर के स्टाफ के द्वारा कि सुशांत ने नारियल पानी पिया, जूस पिया, बनाना मांगा, उसके बाद वो अपने कमरे में जाके सो गए, गेट नहीं खोल रहे थे। और जिसके बाद अलग-अलग कहानी आई, चाबी वाले को बुलाया गया, चाबी वाले से गेट नहीं खुल रहा था, उसने ता, ताला तोड़ा था, अलग-अलग स्टोरीज आई सामने, जिसके बाद समझ नहीं आ रहा था कि हुआ क्या है। फिर दो ढाई बजे खबर मिलती है कि सुशांत हमारे बीच नहीं रहे। पर आकर हम बात करें यहाँ पर टेलीग्राफ ऑनलाइन की, तो इसमें एक आर्टिकल छपा हुआ है जो आज भी आपको देखने को मिल जाएगा अगर आप सर्च करेंगे। उस आर्टिकल में लिखा हुआ था कि सुशांत सिंह राजपूत हमारे बीच नहीं रहते हैं। दस बज के तीन मिनट पे ये आर्टिकल में टाइमिंग दिखा रही रखी है। और इस आर्टिकल की अगर हम बात करें तो इस आर्टिकल में अगर दस बज के तीन मिनट पे बता रखा है तो फिर सुशांत की खबर दोपहर दो या ढाई बजे कैसे हम सबको पता लगी न्यूज़ मीडिया के माध्यम से? क्या दस बजे से पहले ही सब हो चुका था? और अगर दस बजे के तीन मिनट का टाइम ये आर्टिकल में दे रखा है तो सुशांत के घर पे काम करने वाले जो लोग थे, जिसमें नीरज थे, नीरज का बयान था कि सुशांत ने दस साढ़े दस बजे के आसपास नारियल पानी मांगा था। जो उनके घर में कुक थे केशव, उनका कहना था कि सुबह आठ या साढ़े आठ के बीच में उन्होंने नारियल पानी और जूस मांगा था जो हम लेके गए थे। तो अगर इनके स्टाफ की बात करें तो भाई साहब स्टाफ के बयान तो पहले से ही पलट चुके थे। और अगर हम बात करें इस न्यूज़ के आर्टिकल की, तो इस आर्टिकल को अगर ध्यान से देखा जाए तो इसमें अगर ये टाइमिंग दे रखी है तो सवाल यहाँ पर भी उठने चाहिए। और इस आर्टिकल में ये भी लिखा हुआ है कि ये टाइमिंग जो बता रखी है ये खुद लीक की गई थी, जिनका नाम दे रखा है कि एडिशनल सीपी थे, मतलब एडिशनल कमिश्नर ऑफ पुलिस थे ये तब के, और जिनका नाम मनोज शर्मा जी बताया जा रहा है। और मनोज शर्मा जी एक बहुत बड़े ऑफिसर हैं, आईपीएस हैं, और इनको देखकर हर इंसान मोटिवेट हो सकता है, क्योंकि ट्वेल्थ में फेल होने के बावजूद ये आज आईपीएस बन चुके हैं। और इनके ऊपर एक बुक भी लिखी गई है जो कि खुद महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस जी ने लॉन्च की थी। तो सोचिए, इतने बड़े ऑफिसर का नाम अगर इस आर्टिकल के अंदर लिखा हुआ है और जो ऑफिसर का नाम लिखा हुआ है वो खुद एक इंस्पिरेशन है लोगों के लिए, तो सवाल ये उठता है कि आखिरकार कि जो लोगों ने कहानी बनाई वो झूठी थी या इस आर्टिकल में जो लिखा हुआ है ये झूठा है, क्योंकि कोई ना कोई एक बात जरूर सच हो सकती है, दोनों बातें सच नहीं हो सकती है। तो अगर हम बात करें तो अभी हाल ही में खबर निकल के आई कि surjitsinghrathore जो है, जो करनी सेना के हैं, उनको भी गिरफ्तार कर लिया जाता है और जिनके पीछे वजह बताई जाती है कि उनके ऊपर एक 27 साल की मॉडल ने आरोप लगाए हैं। और ऐसी बातें हमने पहले भी देखी थी। सुशांत के लिए आवाज़ उठाने वालों को हमेशा से रोका गया है, क्योंकि arnabgoswami ने भी ये कहा था अपने शो में कि जब हमने आवाज़ उठाई तो हमको भी रोका गया, हमारे चैनल को भी रोका गया और सब जानते हैं कि arnabgoswami जी के साथ क्या-क्या नहीं हुआ पिछले 2 सालों के बीच में। जब जब उन्होंने सुशांत के लिए आवाज़ उठाई और जैसी उन्होंने आवाज़ उठाई, मुझे नहीं लगता कि किसी और ने उठाई होगी। arnabgoswami हो या pradeepbhandari जी हो, दोनों को आज भी हम सैल्यूट करते हैं, आज भी हम उनको अपना एक आइडल मानते हैं कि उनकी पत्रकारिता हो या फिर उनकी हिम्मत हो। उनकी हिम्मत की जरूर दाद देनी पड़ेगी, क्योंकि आज भी हम देखते हैं कि सुशांत सिंह राजपूत के फैंस हो या फिर pradeepbhandari जी हो, arnabgoswami जी हो और भी कई लोग जो इस केस से जुड़े हुए थे, जिन्होंने हमेशा आवाज़ उठाई सुशांत के न्याय के लिए, उनकी हिम्मत की दाद हमेशा हम देते रहेंगे। क्योंकि जिस तरीके से arnabgoswami ने अभी हाल ही में सुशांत सिंह राजपूत जी के बर्थडे वाले ने एक मैसेज दिया कि वो खुद प्राउड फील करते हैं कि सुशांत के जो फैंस हैं उनको आज लोग SSRN के नाम से जानते हैं। वो खुद कहते हैं कि किसी की गलती नहीं है, अगर किसी को लगता है कुछ गलत हुआ है और वो उसके लिए आवाज़ उठा रहा है तो ये कोई भी इलीगल काम नहीं है। जब वो इतनी बड़ी बात कह रहे हैं तो समझिए कहीं ना कहीं वो भी आज उन लोगों को सपोर्ट करते हैं जो सुशांत के लिए खड़े हैं। और आज पूरा देश जानता है, क्योंकि रूप कुमार शौ जी के निकलने के बाद आज सब जान चुके हैं कि कहीं ना कहीं सुशांत से गलत हुआ था, सुशांत सिंह राजपूत को न्याय मिलना चाहिए। और जिस तरीके से रूप कुमार शौ जी ने अभी हाल ही में जो कूपर के स्टाफ मेंबर थे जिन्होंने आके दावा किया कि ये उस दिन वहाँ मॉर्चरी में मौजूद थे जब सुशांत को वहाँ लाया गया और ये बताया गया कि 5 शरीर में से एक शरीर जो आया है वो वीआईपी है, और वीआईपी शरीर इनको तब पता लगा जब इन्होंने कपड़ा हटाया। और जब कहा जा रहा है कि इन्होंने देखा एसएसआर को, तब इनका दावा था कि पैर की हड्डी टूटी, चोटों के निशान के बाद इन्होंने खुद पर्सनली डॉक्टर को बोला कि ये मामला सिंपल नहीं है, बहुत बड़ा गड़बड़ है इस मामले में। पर उसके बावजूद इनका दावा था कि डॉक्टरों ने ये बोला कि आपको जो काम दिया गया है आप वो करिए, और कहीं ना कहीं सीनियर जो काम देता है जूनियर को वो करना पड़ता है, और वही चीज़ यहाँ पर हुई। पर रूप कुमार शौ जी 2 साल के बाद जब सरकार बदल चुकी है, मिनिस्टर्स बदल चुके हैं, तब वो निकल के आए हैं और उन्होंने जो दावे करे हैं वो कहीं ना कहीं वही दावे हैं जो पहले surjitsinghrathore कर चुके हैं 2 साल पहले। तो कहीं ना कहीं surjitsinghrathore की गिरफ्तारी के ऊपर भी लोगों की नज़र बनी हुई है कि क्या इस गिरफ्तारी के पीछे कौन सी वजह हो सकती है, क्या इसके पीछे ये मामला है जिस मामले के लिए सुरजीत आवाज़ उठा रहे थे। क्योंकि surjitsinghrathore बता दिया जाए करनी सेना के मेंबर माने जाते हैं और कहीं ना कहीं सुशांत के लिए इन्होंने भी शुरुआत में आवाज़ उठाई थी, और जब अभी हाल ही में रूप कुमार शौ जी निकल के आए इन्होंने फिर से आवाज़ उठाई है। तो देखने वाला विषय ये होगा कि सुशांत सिंह राजपूत वाले मामले में सच कब बाहर आएगा, क्योंकि आपको बता दिया जाए 21 तारीख को अभी दो तीन दिन पहले जब 21 तारीख थी, सुशांत सिंह राजपूत के फ्लैट, जिस फ्लैट में वो किराए पर रहते थे मुंबई में, वहाँ पर भी उनके फैंस पहुँचे, वहाँ पर भी मनीष कश्यप जी पहुँचे, जो कि एक बहुत ही अच्छे पत्रकार माने जाते हैं। सच के लिए वो हमेशा अपनी आवाज़ को बुलंद रखते हैं और उनकी आवाज़ आज भी देश की जनता देख रही है कि कितनी बुलंदी से आगे बढ़ रही है। और वो खुद सुशांत सिंह राजपूत के लिए मुंबई जाते हैं, उनके फ्लैट के, उनके उस घर के बाहर जाते हैं, माउंट ब्लैंक के बाहर, जहां पर सुशांत रहा करते थे, वहां पर वो सुशांत के कई फैंस से मिलते हैं। और वो जैसे पत्रकार करते हैं, जिस तरीके से उनकी पत्रकारिता दिखाई देती है, समझ आता है कि आखिरकार उनको भी लगता है कि बिहार का बेटा हो या फिर देश का बेटा हो, आज उस बेटे को पूरी दुनिया जानती है, पूरी दुनिया प्यार करती है, पूरी दुनिया उस इंसान के न्याय के लिए इंतजार करती है। तो देखने वाला विषय होगा कि सुशांत सिंह राजपूत को न्याय कब मिलेगा, क्योंकि जिस तरीके से चीज़ें निकल के आई थी, जिस तरीके से बातें निकल के आई थी, आज सुशांत सिंह राजपूत के फैंस ही हैं जिन्होंने शुरुआत से आवाज़ उठाई। और आज अगर बात करें तो अलग-अलग आर्टिकल्स को निकाल निकाल कर देख रहे हैं कि टाइमिंग जो बताई जा रही है क्या सही में ये टाइमिंग है, क्योंकि दस बज के कुछ मिनट की टाइमिंग अगर टेलीग्राफ ऑनलाइन की वेबसाइट के अंदर दे रखी हो एक आर्टिकल में, तो सवाल ये उठता है कि घर के स्टाफ मेंबर्स ने जो बयान दिए थे वो झूठे थे क्या? ये कहानी रची गई थी क्या? ये पानी पीने वाली जो कहानी थी, मतलब नारियल पानी पीने वाली, अनार का जूस वाली कहानी, क्या इसके पीछे कोई अलग ही वजह है? और ये अगर चीज़ें पहले हो गई थी तो क्यों आखिरकार दो ढाई बजे लोगों को पता लगता है? और अगर दस साढ़े दस बजे ही गेट नहीं खोल रहा था, ग्यारह बजे गेट नहीं खोल रहा था, तो फिर हॉस्पिटल में फ़ोन क्यों नहीं किया गया? तो फिर गेट खुलने में इतना वक्त कैसे लग गया? ये जो बातें बनाई गई, चाबी वाले की बातें बनाई गई, क्या इसके पीछे वजह होगी? ये तो बस एक ही शख्स बता सकता है, एक ही शख्स के ऊपर हम भरोसा कर सकते हैं और वो है हमारे देश के माननीय पीएम। जी हाँ, नरेंद्र मोदी जी के ऊपर ही हमको भरोसा है और हम यहाँ पर भरोसा कभी भी कम नहीं कर सकते, क्योंकि हम जानते हैं जो इंसान, जो शख्स हर देशवासी का साथ दे सकता है वो डेफिनेटली उस इंसान को भी न्याय दिला सकता है जो इंसान के साथ आज पूरा देश खड़ा है, मतलब सुशांत सिंह राजपूत जी को। और हम भी रेस्पेक्ट करते हैं अपने देश के पीएम के लिए, क्योंकि हम सब जानते हैं उनके जैसा शायद ना कोई था ना होगा, और अभी भी हमको उन पर उतना ही विश्वास है जितना पहले था। और अब देखने वाला विषय ये है कि सुशांत को न्याय कब मिलेगा, हम उसके लिए इंतज़ार करेंगे। पर सबसे बड़ी बात यहाँ पर यही है कि क्या सुशांत सिंह राजपूत वाले मामले में सीबीआई की इंक्वायरी दोबारा से होगी? क्या सीबीआई इंक्वायरी पूरी हो गई है? क्या सच पता लग चुका है? क्या सीसीटीवी फुटेज बाहर आ चुकी है? क्या उनके घर पे कुछ लोग गए थे उस दिन? क्या कोई पार्टी हुई थी? इन सब के जवाब तो एजेंसी दे सकती है। तो उम्मीद है जल्द से जल्द इस मामले का कंक्लूजन निकलेगा, सुशांत सिंह राजपूत को न्याय मिलेगा और जिस तरीके से इस मामले की जांच हुई है उसकी फाइनल रिपोर्ट भी जल्द बाहर निकल के आएगी। उम्मीद हम यही करेंगे। आप क्या कहेंगे, कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है। साथ में आपसे अपील करेंगे कि टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए उस लिंक को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वीडियो अपलोड होते ही सारे वीडियो के लिंक आपको वहाँ पर मिल जाएंगे टाइम टू टाइम, क्योंकि नोटिफिकेशन YouTube भेज नहीं रहा, जो नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचेगा तो आपको पता ही लगेगा कि वीडियो हमारी अपलोड कब हो रही है। वैसे वीडियो की टाइमिंग अभी दो बजे की है और चार बजे और रात की आठ बजे की टाइमिंग है शॉर्ट वीडियो अपलोड होने की। टाइमिंग आपको बता दिया गया है और बाकी सब वीडियो के लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पे मैं शेयर कर दिया करूंगा, तो उस पर जुड़िए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मिलते हैं बहुत जल्दी, नमस्कार, जय हिंद।